नमस्ते दोस्तों, मैं हूं सोनिका। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूं कि आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज के इस वीडियो में मैं आपको सफलता के कुछ मंत्र बताने वाली हूं जिससे आप अपने जीवन में सफल बन सकते हैं। तो मेरे वीडियो पे अंत तक बने रहिए और अगर मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो उसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। टिप नंबर वन, सुबह जल्दी उठने की कोशिश करें। Early to bed and early to rise. दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि सुबह जल्दी उठना चाहिए, जानते हैं ना सभी? आप में से कितने लोग सुबह जल्दी उठने हैं? सुबह उठ के योगा अभ्यास और प्राणायाम करने से हमारा शरीर स्वस्थ रहता है। ये बात जानने के बाद भी कितने लोग सुबह जल्दी उठ के योगा अभ्यास करते हैं? मुझे पता है कि आप लोगों में से बहुत सारे लोग सुबह जल्दी उठते हैं, बट there से उठने वाले लोगों की संख्या ज़्यादा है, स्पेशली अर्बन एरियाज में। दोस्तों, सुबह जल्दी उठने के इतने फायदे हैं कि उसे बताने के लिए एक अलग से वीडियो बनाना पड़े। सुबह जल्दी उठ के योगाभ्यास करने से आपकी शरीर स्वस्थ रहता है और साथ ही साथ आपको अपने लिए टाइम मिलता है। आप अपने एम पर फोकस कर सकते हैं, आप अपने दिन भर के कामों की प्लानिंग कर सकते हैं, कहाँ जाना है, किससे मिलना है, ये सारी प्लानिंग आप सुबह आराम से कर सकते हैं। आप दिन भर एनर्जेटिक रह सकते हैं। इसीलिए दोस्तों, आप रात में जल्दी सोएं और सुबह जल्दी उठें। टिप नंबर टू, Negativity से दूर रहें। Negativity से दूर रहना, it's mean negative लोगों से दूर रहना। दोस्तों, आप कैसे भी रह लेना, लेकिन नेगेटिव लोगों से दूर रहना। इस तरह के लोग हमेशा हर बात में, हर काम में उनको Negativity दिखती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम कुछ नया काम शुरू करेंगे तो वो कुछ इस तरीके की बातें करेंगे कि हमारा माइंड डाइवर्ट कर देंगे, हमारा ब्रेन वॉश कर देंगे अपनी नेगेटिव बातों से। इसीलिए जिससे आपको सफलता नहीं मिलेगी और आपके जीवन में प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। इसलिए हमेशा पॉजिटिविटी रखें और जीवन में आगे बढ़ें। Tip number three, new target set करें। दोस्तों, सभी लोगों का जीवन में कुछ ना कुछ गोल जरूर होना चाहिए। आप में से अधिकतर लोगों से पूछा जाए कि आपको क्या करना है, क्या बनना है, तो अधिकांश लोगों के पास इसका कोई जवाब नहीं होता है। इसलिए छोटे-छोटे टारगेट सेट करें और उसे अचीव करें। इसके बाद बड़े टारगेट की तरफ आगे बढ़ें, जिससे आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा और आपको लाइफ में प्रोग्रेस जरूर मिलेगी। टिप नंबर फोर, अपनी कमियों को स्वीकार करें और कुछ नया सीखें। दोस्तों, कोई भी इंसान परफेक्ट नहीं होता है, सभी इंसानों में कुछ ना कुछ कमियां तो होती ही हैं। अपने व्यक्तित्व का सेल्फ एनालिसिस करें, अपनी कमियों को ढूंढें और उनको दूर करने का प्रयास करें। अच्छे हैबिट्स के प्रति हमेशा फोकस्ड रहें। लाइक आपका सामने वाले के प्रति व्यवहार कैसा है, बिहेव कैसा है और आप उनसे किस तरीके से बात करते हैं एक्सेट्रा। इन सभी अच्छी हैबिट्स को सीखकर आप किसी का भी विश्वास और सम्मान जीत सकते हैं। इसलिए आप अपनी कमियों को दूर करें और कुछ नया सीखें।
टिप नंबर फाइव, विषम परिस्थितियों में आत्मविश्वास और धैर्य बनाए रखें। दोस्तों, सुख सुविधाओं में तो कोई भी रह सकता है, अच्छी परिस्थितियों में भी कोई भी रह सकता है, बट विषम परिस्थितियों में क्या? ऐसे समय पे आप अपना आत्मविश्वास बनाए रखें और धैर्य रखें। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप कोई बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो मुश्किलें आएंगी, अलग-अलग परेशानियां आएंगी और बहुत सारी रुकावटें आएंगी। ऐसे समय में अगर आपने आत्मविश्वास बनाए रखा, अपना आत्मविश्वास नहीं खोया और धैर्य रख के आपने काम किया तो निश्चित तौर पे आपको सफलता मिलेगी और एक ऐसी खुशी मिलेगी जो आपने कभी महसूस की नहीं होगी। इसलिए आप अपना आत्मविश्वास बनाए रखें और धैर्य रखें। दोस्तों, ये थी कुछ बातें जिन पर अमल करके आप जीवन में सफल बन सकते हैं। अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for your time.